और इस बीच BJP में हार की वजह पर चर्चा शुरू हो गई है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और BJP सांसद Hukmdev Narayan Yadav ने कहा कि चुनाव के दौरान संघ प्रमुख के आरक्षण पर दिए बयान की वजह से भी पार्टी को हार का मुंह देखना पड़ा।
Mohan Bhagwat जी ने आरक्षण की बात उसी बीच चुनाव में छेड़ दी, क्या लगता है कितना नुकसान हुआ है इसका?
इसका सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है। मैं सम्मान के साथ कहना चाहता हूं कि चुनाव के समय में इन बातों को नहीं छेड़ना चाहिए था। ये एक बौद्धिक बहस है और जो बात परम पूजनीय Mohan Bhagwat जी ने कही है, वो बौद्धिक बात अगर समय पर छेड़ा जाता तो बहुत पिछड़े और दलित समाज के लोग भी उनके इस राय का समर्थक हो सकते हैं देश के अंदर बौद्धिक बहस में। लेकिन चुनाव के समय में इस बात को छेड़ने से पिछड़े और दलित समाज के जो लोग थे वह आशंकित हो गए कि Bihar का चुनाव हो रहा है, इस समय ये कह रहे हैं संघ परिवार के द्वारा जरूर कोई न कोई ऊंची जाति का मुख्यमंत्री बनाया जाएगा और वो आएगा तो कर्पूरी ठाकुर जी ने जो 26% राज्य सरकार की सेवा में आरक्षण दिया था, उस आरक्षण को समाप्त कर दिया जाएगा। अब ये जो धारणा बन जाती है ना विश्वास, उसको कोई तोड़ नहीं सकता है।